Greta Thunberg toolkit मामले में Delhi police की स्पेशल सेल ने बंगलौर से इक्कीस साल की क्लाइमेट एक्टिविस्ट Disha Ravi को गिरफ्तार किया है। Disha Ravi Friday for Future campaign की फाउंडर मेंबर में से एक हैं। चार फरवरी को Delhi police ने टूलकिट को लेकर अज्ञात लोगों के खिलाफ केस दर्ज किया था। Disha Ravi पर आरोप है कि दिशा ने किसानों से जुड़े टूलकिट को एडिट किया और उसमें कुछ चीजें जोड़ी और उसे आगे भेजा। टूलकिट मामले में भारत में ये पहली गिरफ्तारी है। दरअसल छब्बीस जनवरी को किसानों ने कृषि कानूनों के खिलाफ ट्रैक्टर रैली निकाली थी। इस दौरान दिल्ली में कई जगह पर हिंसा की घटना हुई थी। इसकी चौतरफा आलोचना हुई है। इसके बाद पॉप स्टार rihanna और फिर Greta Thunberg ने किसानों के समर्थन में ट्वीट किया था। उन्होंने कहा था कि हम भारत में किसानों के आंदोलन के प्रति एकजुट हैं। इसके साथ ही उन्होंने टूलकिट ट्विटर पर शेयर किया। हालांकि इस पर हुए विवाद के बाद उन्होंने टूलकिट वाले ट्वीट को डिलीट कर दिया था, लेकिन फिर एक नया टूलकिट भी पोस्ट किया था। किसान आंदोलन के समर्थन में विदेशी हस्तियों के ट्वीट पर हुए विवाद के बीच Delhi police ने चार फरवरी को टूलकिट को लेकर केस दर्ज किया था। इसमें I P C की धारा एक सौ चौबीस ए यानी राजद्रोह, एक सौ तिरपन ए यानी धार्मिक आधार पर विभिन्न समूहों में द्वेष पैदा करने, एक सौ तिरपन और एक सौ बीस बी लगाई थी। हालांकि Delhi police के crime police commissioner Praveer Ranjan ने बताया था कि एफ I R में किसी व्यक्ति का नाम नहीं है। जलवायु कार्यकर्ता Greta Thunberg का नाम भी नहीं है। ट्वीट और टूलकिट पर जांच की जा रही है। अब एक्टिविस्ट Disha Ravi की गिरफ्तारी के बाद प्रारंभिक जांच से खुलासा हुआ है कि टूलकिट खालिस्तान समर्थक संगठन द्वारा तैयार की गई है। किसानों के प्रदर्शन के संबंध में सामाजिक ताने बाने को नुकसान पहुंचाने वाली टूलकिट के क्रिएटर के खिलाफ भी मामला दर्ज किया गया था। पुलिस का कहना है कि सोशल मीडिया की निगरानी के दौरान पुलिस को एक अकाउंट के जरिए एक दस्तावेज मिला है जो टूलकिट है। इसमें प्रायर एक्शन प्लान नाम से एक सेक्शन है जिसमें किसान आंदोलन के दौरान क्या करना है इसकी जानकारी दी गई है। आपको बता दें कि मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार दिशा साल दो हज़ार अठारह में ग्लोबल क्लाइमेट स्ट्राइक मूवमेंट शुरू करने वाले संगठन एफ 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 की सह संस्थापक हैं। दिशा ने माउंट कार्मल कॉलेज से बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन में ग्रेजुएशन किया है। वो फिलहाल गुड मिल्क कंपनी में कलिनरी एक्सपीरियंस मैनेजर हैं। दिशा के पिता मैसूर में एथलेटिक कोच हैं, जबकि मां एक हाउसवाइफ हैं।